नमस्कार, आप देख रहे हैं IndiaTV, आपके साथ मैं हूं गौनिका अरोड़ा। शहीद के परिवार पर क्या सरकारी पॉलिसी होनी चाहिए? सेना के शहीद और मरणोपरांत कीर्ति चक्र से सम्मानित captain anshuman singh के मम्मी पापा ने नए सवाल को जन्म दिया है। शहादत के पास जो राशि मिलती है उस पर ज्यादा हक किसका है, माता पिता का या विधवा पत्नी का? मेडल किसे मिलना चाहिए? मेडल कहाँ रहना चाहिए, घर में या ससुराल में? ये बात कैप्टन अंशुमान के माता पिता ने इसीलिए उठाई है ताकि आगे के लिए रास्ता बन सके। शहीद परिवार क्यों अपनी बहू से नाराज है, हमने ये पता करना शुरू किया तो पता चला कि ये बड़ी इमोशनल स्टोरी है। इसमें थोड़ी राजनीति भी है और थोड़ी नीति की भी बात है।
Captain Anshuman Singh, the Army Medical Corps, 26वीं battalion, the Punjab regiment, मरणोपरांत। Captain anshuman singh ने असाधारण बहादुरी एवं त्याग का परिचय देते हुए देश हित में अपना सर्वोच्च बलिदान दिया। सम्मान ग्रहण करेंगी उनकी धर्मपत्नी श्रीमती स्मृति एवं माता श्रीमती मंजू सिंह।
captain anshuman singh अपने सीने में ब्रास के साथ मरना चाहते थे। हालात चाहे जो हो, कभी पीठ नहीं दिखाएंगे। अगर गोली भी खानी है तो सीने पर खाएंगे।
He would tell me, I'll die with the brass in my chest.
Captain Anshuman की शहादत के बाद सेना ने अपने जाबाज के सीने पर ब्रास नहीं बल्कि सिल्वर का यह मेडल सजाया। कीर्ति चक्र, बहादुरी और शौर्य का मेडल। जब कोई दुश्मन सामने ना हो फिर भी बहादुरी ऐसी मिसाल बन जाए, तब कहीं जाकर मिलता है कीर्ति चक्र।
captain anshuman singh operation Meghdoot के अंतर्गत सियाचिन ग्लेशियर में चिकित्सा अधिकारी के रूप में तैनात थे। आपने 19 जुलाई 2023 को वहां स्थित चंदन ड्रॉपिंग जोन में हुई भीषण अग्नि दुर्घटना के दौरान नजदीक की फाइबर ग्लास हट में फंसे लोगों को सुरक्षित बाहर निकालने में मदद की। इसी दौरान मेडिकल इन्वेस्टिगेशन शेल्टर को आग की चपेट में आता देख वो अपने प्राणों की परवाह न करते हुए उसमें कूद पड़े ताकि जीवन रक्षक दवाइयों और उपकरणों को बचाया जा सके। तकरीबन 17,000 फीट की ऊंचाई पर चल रही तेज हवाओं के कारण आग की निरंतर बढ़ती लपटों ने पूरे शेल्टर को अपनी गिरफ्त में ले लिया और भरसक प्रयासों के बावजूद उन्हें बचाया नहीं जा सका। captain anshuman singh ने असाधारण बहादुरी एवं त्याग का परिचय देते हुए देश हित में अपना सर्वोच्च बलिदान दिया।
राष्ट्रपति भवन में कैप्टन अंशुमान की पत्नी smriti singh अपने पति की बहादुरी का मेडल लेने के लिए आगे बढ़ी तो वो पूरी तरह इमोशनल थी। उन पलों ने राष्ट्रपति भवन में मौजूद सभी लोगों को इमोशनल कर दिया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह का इमोशनल हो जाना तो वहां मौजूद कैमरों ने भी पकड़ा था। अब बेटे को मरणोपरांत कीर्ति चक्र मिलने के बाद शहीद कैप्टन की मां अंजू सिंह अपनी बहू स्मृति से नाराज हैं। captain anshuman singh के पिता रवि प्रताप सिंह भी नाराज हैं। नाराजगी भी ऐसी कि खुल्लम खुल्ला बहू पर ताने मार रहे हैं।
मेरा जब मुझे कोई प्रश्न करता है कि ये क्या हुआ तो मैं कोई जवाब नहीं दे पाता हूं। लिहाजा मैं क्या जवाब दूं? मैं तो वो अभागा पिता हूं जिसके पास न बेटा बचा, न बहू बची, न इज्जत बचा।
इसकी शुरुआत 5 जुलाई को राष्ट्रपति भवन में ही हो गई थी। smriti singh सेना की सर्वोच्च सेनापति के हाथों से अपने पति की बहादुरी का मेडल लेकर बढ़ी तो उसे अमानत की तरह अपने पास ही रख लिया। कैप्टन अंशुमान की मां बस एक बार उस मेडल को छू पाई, उसके बाद कीर्ति चक्र को स्मृति ने संभाल लिया। कैप्टन अंशुमान के पिता तो बेटे का कीर्ति चक्र देख भी नहीं पाए। कैप्टन के मां बाप का दर्द यह है कि बहू ने बेटे का कीर्ति चक्र रख लिया, बहू ने उनका घर छोड़ दिया है और बेटे की सारी यादों को लेकर अपने मां बाप के साथ यहां से चली गई।
मेरा नंबर ब्लॉक करना, मैसेज का रिप्लाई नहीं करना, फ़ोन नहीं उठाना। और बाद में जब 26 जनवरी को अनाउंसमेंट हुआ बेटे का कीर्ति चक्र का, तो मैं ही उसको फ़ोन की तो फ़ोन उठाई नहीं, लेकिन 2 मिनट के बाद फ़ोन कॉल बैक की तो मैं बताई उसको, तो बोल रही है हाँ मुझे पता चल गया था कल ही।
कैप्टन अंशुमान और smriti singh की शादी पिछले साल फरवरी में हुई थी। उससे पहले इन दोनों की 8 साल पुरानी दोस्ती थी। कैप्टन यूपी का और स्मृति पंजाब की। उनकी दोस्ती कॉलेज से शुरू हुई थी। कॉलेज का फर्स्ट डे और लव एट फर्स्ट साइट, यानी पहली नजर का प्यार।
We met on the first day of college, and I would not be dramatic, but it was love at first sight. And after a month, he got selected into AFMC. We met in an engineering college. He got selected in a medical college. So super intelligent guy. So from then on, after just 1 month of meeting, it was a long distance relationship for 8 long years. Let's get married now. So we did. And unfortunately, within 2 months of marriage, he got posted into Siachen. On 18th July, we had a long conversation about how our life is going to be the next 50 years. He's going to build a house. We're going to have kids and whatnot. 19th morning, I get up, I get a call.
He's no more. What? So for first 7-8 hours, we were not ready to accept that anything of such sort has happened. But 7-8 hours, it got confirmed that he's no more. And till date, I'm not coping up. I'm just trying to figure out, maybe it's not true. But now that I have Kirti Chakra in my hand, maybe it's true. But it's okay. I mean, he's a hero.
फरवरी 2023 में शादी हुई। जुलाई 2023 में कैप्टन अंशुमान की शहादत हो गई। smriti singh अपने माता पिता के साथ लखनऊ के इसी घर में आई। शहीद कैप्टन का अंतिम संस्कार यहीं हुआ। उसके बाद स्मृति अपने माता पिता के साथ गई तो फिर कभी नहीं लौटी। राष्ट्रपति भवन में अवार्ड सेरेमनी के दौरान सास और बहू जरूर मिले, लेकिन उनके बीच कोई बात नहीं हुई। तो इस दौरान क्या हुआ? कैप्टन अंशुमान के माता पिता की तकलीफ क्या है? बहू से उनकी शिकायत क्या है? और वो सेना का कौन सा नियम बदलवाना चाहते हैं? ये सब जानने के लिए IndiaTV के सीनियर एडिटर पवन नारा लखनऊ में captain anshuman singh के घर पहुंचे।
आपका कहना है कि इस नाराजगी की वजह आर्थिक नहीं है, सामाजिक और आत्मीय है। क्या हुआ जिसको आपको लगा कि आपको आत्मीय तौर पर ठेस पहुंची?
देखिए, दर्द का हद से गुजरना है दवा हो जाना। जब तक वो फोन से को बंद करती रही, पूजा में नहीं आई, तो एक अनन्य दुख हुआ। लेकिन जब राष्ट्रपति भवन में उन्होंने बात भी नहीं किया और सारे प्रोटोकॉल को तोड़ करके वो हम लोगों के पहुंचने से पहले चली गई। मैंने कहा कि आप दे दीजिए, हम उसके बस्ट पे लगाएंगे, फिर से सम्मान वापस करेंगे। उसका भी कोई उन्होंने जवाब नहीं दिया और हमें एक बार भी नहीं कहा कि अप्पा आप कम से कम ले करके और इसको देख लें। उस बहादुर इंसान को 26 साल पढ़ा लिखा के डॉक्टर बना के एक बाप अपने बेटे को फल कूंच के खिलाता है जब उसका दांत नहीं होता है।
कैप्टन अंशुमान के पिता सेना का NOK वाला नियम बदलवाना चाहते हैं। ये NOK क्या होता है? NOK यानी नेक्स्ट ऑफ किन, यानी निकटतम परिजन। जब भी कोई व्यक्ति सेना ज्वाइन करता है तो उसके माता पिता या अभिभावक का नाम नेक्स्ट ऑफ किन रिकॉर्ड में दर्ज किया जाता है। सेना की नौकरी करते हुए उस जवान या अधिकारी को कुछ भी होता है तो NOK यानी निकटतम परिजन को ही सूचित किया जाता है। शहादत की स्थिति में सेना और सरकार की सारी मदद भी निकटतम परिजन को ही मिलती है। लेकिन सेना के जवान या अधिकारी की जब शादी हो जाती है तो सेना के रिकॉर्ड में NOK यानी निकटतम परिजन बदल दिया जाता है। शादी के बाद माता पिता की जगह पत्नी का नाम निकटतम परिजन के रूप में दर्ज कर लिया जाता है। कैप्टन अंशुमान के केस में भी यही हुआ। कैप्टन अंशुमान की निकटतम परिजन उनकी पत्नी smriti singh हैं, इसीलिए कीर्ति चक्र और सेना से मिलने वाली आर्थिक मदद पर उन्हीं का हक है।
सेना अपने हर जवान और हर अफसर का रिकॉर्ड रखती है। After me folder captain Anshuman का भी है। कैप्टन अंशुमान ने अपने हाथों से जो जानकारियां भरी थी, सेना ने उसी आधार पर फंड रिलीज किया। उसी आधार पर उनकी पत्नी smriti singh को कीर्ति चक्र हैंडओवर किया।
IndiaTV को इस बात की पुख्ता जानकारी मिली है कि आर्मी ग्रुप इंश्योरेंस फंड के द्वारा कुल मिला के 1 करोड़ रुपया रिलीज किया गया था। उसमें से 50-50 लाख दोनों के बीच स्प्लिट हुआ, यानी पेरेंट्स और साथ में कैप्टन अंशुमन की जो वीर नारी पत्नी है स्मृति, उनको भी 50 लाख रुपए दिए गए। ये वो कॉपी है जो कि बताता है कि किस तरह से ये पूरा जो डिपेंडेंट डिटेल है वो भरा जाता है। उसके अलावा जो मेन यहाँ पर नॉमिनेशन फॉर DCRG लिखा हुआ है, AGIF लिखा है, उसके अलावा DSOP लिखा है। हम आपको साधारण शब्दों में बता दें कि AGIF का मतलब है आर्मी ग्रुप इंश्योरेंस फंड, जो कि करीबन 1 करोड़ रुपए का है। उसके अलावा defence service officers provident fund, जैसे कि PF होता है, ठीक उसी तरीके से यहाँ पे defence service officers provident fund है, जो कि सीधा उनकी वाइफ को दिया गया। पेंशन, ऑर्डिनरी पेंशन उनकी वाइफ को दिया गया। डेथ कम रिटायर्ड ग्रेचुटी जो है, चूंकि सर्विस अभी कम थी, जितना भी अमाउंट उसमें बाकी था वो सब उनकी पत्नी को दिया गया। लेकिन यूपी सरकार ने जो पैसा दिया उसमें 50 लाख रुपए की रकम थी, जिसमें से 35 लाख उनकी पत्नी को दिया गया और फिर उसके बाद 15 लाख उनके पिता और माताजी को दिया गया। उसके साथ साथ ये पूरी कॉपी है। हम आपको ये भी बता दें कि ये इसलिए समझाना जरूरी है कि ये पता रहे कि कैसे एंटाइटलमेंट होता है और कैसे इंटीमेट किया जाता है कि जब भी कोई जवान किल्ड इन एक्शन होता है तो उसको इसी टेबल के आधार पर उनको पैसे रिलीज किए जाते हैं और फिर उसके बाद ये फंड एक्स ग्रेशिया फंड से कनेक्ट होते हुए पूरा अमाउंट मिलता है।
अब नियम तो नियम है, smriti singh की इसमें क्या गलती? अंशुमान के मां बाप का कहना है कि बेटा शहीद हो गया, बहू चली गई, तो इसमें उनकी क्या गलती? उन्हें तो बेटे के बिना ही पूरी जिंदगी काटनी है, इसलिए नियम बदलना चाहिए।
नेक्स्ट ऑफ किन जब शब्द आ रहा है तो एक जनरल परिवेश में लोग समझ रहे हैं कि पैसे की चर्चा हो रही है। पैसे की चर्चा की बात नहीं है। जब नेक्स्ट ऑफ किन की बात होगी और इस पे डिस्कशन होगा तो ये बात आएगी कि चक्र एक दिया जाएगा कि दो दिया जाएगा, पत्नी छोड़ के जाएगी तो क्या होगा, और उसी के साथ फिर ये होगा कि नहीं पैसे में भी क्या होगा, जो कि मुझे तो पैसे का बहुत न लालच है न मुझे चाहिए। मैं तो सरकार को लिख के दिया कि मैं शहीद captain anshuman singh फाउंडेशन में अपनी सारी संपत्ति को दान करता हूं और करूंगा भी। मैं एक फाउंडेशन बना रहा हूं और माननीय मुख्यमंत्री जी को लिख के दिया था कि सरकार अगर कोई हॉस्पिटल खोलना चाहे या कोई विद्यालय खोलना चाहे तो मेरी सारी पैतृक संपत्ति मैं सरकार को दान करता हूं, जो कि उस समय 20 तारीख और 21 तारीख के पेपरों में ऑन the record है। और जब मुझसे पूछा गया तो मैंने कहा कि मैं कभी भी अपने बेटे की शहादत का सौदा नहीं करूंगा। लेकिन मैंने जो देखा वहां पे एक परिवार मुझसे मिला था और यहाँ मैं जब मिला एक परिवार से जो कि रिक्शा चला रहा है, बैटरी रिक्शा चला रहा है और पत्नी आज भी कार से घूमती हैं, तो मुझे देख करके ऐसा लगा कि नहीं, इसमें अगर बातें होंगी नेक्स्ट ऑफ किन में तो ऐसे भी लोग हैं जिनका इकलौता पुत्र रहा होगा और इकलौता बेटा रहा होगा और उसको जीवन जीने में दुश्वारियां होंगी। तो मेरा कहने का मतलब कि अगर इसमें एनओके पे बदलाव होता है तो निश्चित रूप से उन परिवारों को लाभ मिलेगा और ऐसा बदलाव होना चाहिए जो दोनों परिवारों को सर्वमान्य हो, सर्वग्राह्य हो और दोनों परिस्थितियों के लिए, अनुकूल परिस्थिति के लिए भी और प्रतिकूल परिस्थिति के लिए भी।
अब जरा smriti singh के नजरिए से सोचकर देखिए। 8 साल की दोस्ती और 5 महीने की शादी, smriti singh की तो पूरी दुनिया ही उजड़ गई। उन्हें भी जिंदगी काटनी है और नियम तो किसी एक व्यक्ति के लिए न बनते हैं न बदलते हैं।
हम यहाँ पर दीनानगर में उनके घर पर पहुंचे जहाँ पर उनके ससुराल हैं अंशुमन के। फिलहाल परिवार वालों ने बात करने से बिल्कुल मना कर दिया है। हालांकि उनका ये कहना है कि वो कैमरे पर कुछ भी बोलना नहीं चाहते हैं, ये उनके परिवार वालों की तरफ से कहा गया है। हालांकि साथ ही उनके जो पिता हैं स्मृति के, उनका ये कहना है कि उनकी बेटी इस समय जो है वो ऑस्ट्रेलिया जा चुकी है, वहां पर हायर एजुकेशन के लिए।
इस इशू को लेके मतलब दोनों फैमिली के बीच जो इशू है, मैं समझता हूँ उससे कहीं ना कहीं जो अंशुमन की आत्मा को ठेस पहुंचेगी और ऐसी चीजें जो एक जांबाज सैनिक की शहादत का मैं समझता हूँ अपमान है। मेरी दोनों परिवारों से सहानुभूति है और मैं हाथ जोड़ के दोनों परिवारों से अपील करता हूँ कि इस इशू को और आगे ना बढ़ाया जाए।
तो क्या स्मृति जो है इसके बाद, क्योंकि अब स्मृति शायद यहाँ नहीं है,
वो विदेश में है, वो पढ़ाई कर रही है, वो ऑस्ट्रेलिया में है।
क्या मामला केवल पैसे का है या मामला शहीद बेटे को मिले सम्मान पर हक का है? captain anshuman singh के माता पिता कहते हैं कि वो अंशुमान की पूरी संपत्ति स्मृति के नाम करने को तैयार हैं। स्मृति के गहने भी लॉकर में रखे हैं, वो भी देने को तैयार हैं, लेकिन बहू पहले आए तो, वो कीर्ति चक्र परिवार को लौटाए तो, मगर बहू तो अंशुमान की तस्वीरें देने को भी तैयार नहीं है। captain anshuman के माता पिता का यह भी कहना है कि स्मृति ने सेना के रिकॉर्ड में अंशुमान का परमानेंट एड्रेस लखनऊ या देवरिया की जगह पंजाब के गुरदासपुर का करवा दिया है। गुरदासपुर में smriti singh के मां बाप रहते हैं। इससे कैप्टन की शहादत के बाद एक्स ग्राशिया के सारे फायदे गुरदासपुर के जरिए ही आ रहे हैं। इस तरह कैप्टन के मां बाप को कुछ नहीं मिल रहा।
5 फरवरी 2024 को जो पार्ट 2 ऑर्डर में डेट है उसमें उनका एड्रेस चेंज है, तो उसमें ऑफिसर का परमानेंट एड्रेस चेंज है। मैंने ये कहा कि कैसे चेंज हो गया, तो उन्होंने कहा कि अब एनओके का ही एड्रेस ऑफिसर का होता है, एनओके चाहे तो उसको चेंज करा सकती है। तो मैंने कहा नहीं, एनओके जब उसमें माता भी परिवार का हिस्सा है, जो आपके पास डॉक्यूमेंट मैंने शेयर किया उसमें लिखा हुआ है कि माँ भी उनकी फैमिली का हिस्सा है, तो फैमिली के विदाउट कंसेंट उन एड्रेस को कैसे चेंज कर लिया गया। और हमारी लीगेसी जुड़ी है देवरिया से, हमारे जिला सैनिक बोर्ड के साथ उसके सम्मान जुड़े हैं, तो आप वहां करा लिए। और वो बताइए, फरवरी से मुझे पता अब चल रहा है, जुलाई में जब मैं वहां गया,
IndiaTV के सीनियर एडिटर पवन नारा ने और गहराई से पड़ताल की तो एक अलग एंगल भी पता चला। कैप्टन अंशुमान की 13वीं के दिन अंशुमान के मां बाप ने बहू की शादी अपने छोटे बेटे से कराने की बात चलाई थी। सास ससुर ने बहू के सामने 3 ऑप्शन रखे थे। बहू स्मृति ने इसका कोई जवाब नहीं दिया था। तो क्या बहू के नाराज होकर चले जाने की यह भी एक वजह हो सकती है?
और मैं तो उनसे शादी के लिए भी कहा था कि मेरे घर में रहेंगी तो बेटे से शादी कर दूंगा, अगर मेरे घर में नहीं रहना चाहती हैं तो दूर बेटी की तरह से शादी करूंगा धूमधाम से, और अगर मेरे घर में बिना शादी के रहना चाहती हैं तो मेरे बेटे से जो औलाद पैदा होगी वो उनको गोद में देंगे। और उसी क्रम में वो सारा हमारा घर का गहना जो है वो भी उनके ही लाकर में बंद है और पूरी कंसेंट के साथ बंद है। वो इसीलिए कि मैंने उनको अपने घर की बड़ी बहू का दर्जा प्रदत्त किया था।
स्मृति को लेकर आपकी क्या योजनाएं थी, क्या सोचा था, क्या आपने बताया था कि स्मृति का भविष्य अब कैसा?
जब 13 तक सब लोग आते रहे, जैसे अपने रिलेशन के जो भी लोग आते रहे, तो सब लोग यही बोला कि अभी बच्ची है, छोटी है। तो जब लोग बोलते थे तो मैं बोली कि हाँ मेरी बेटी है और मैं बेटी जैसे जहाँ पसंद करेगी वहाँ मैं शादी करूँगी इसकी।